नगरनीगम की बिलडिंग में आग लगने से जन स्वास्थे विभाग का रेकॉर्ड जल गया नगरनीगम में कमड़ा नमबर 303 जिसमें जन स्वास्थे विभाग पुटर वैकुटा डख्षिन निगम के रेकॉर्ड रखे जाते हैं वहाँ पर अचानक आग लग जाने से काफी सारे रेकॉर्ड जल कर खाक हो गए नगर निगम आयुक केर्थी राच्छोर ने बताया है कि आग लगने की सूचना मिलने पर ततकाल दमकल को रवाना किया गया और आग पर काबू पाया गया शनिवार होने की वज़े से कमरे में कोई करमचारी मौजूद नहीं था आयुक ने बताया है कि कमरा नंबर 303 में कोटा उत्तर वे कोटा दक्षिन के जन स्वास्तिवे भाग के रेकॉर्ड रखे जाते हैं जिन में आग लग जाने से रेकॉर्ड जल गए हैं ज्यादातर रेकॉर्ड कोटा उत्तर नगर्णिगम के जले हैं आग लगने के कारणों का पता लगाय जा रहा है कोटा उत्तर नगर्णिगम महपौर मंचू महरा ने बताया है कि आग लगने की जानकारी सफाई करमचारी द्वारा मिली है तुरंत मौके पर पहुँचकर दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया आग किन कारणों से लगी है इसका पता किया जा रहा है अगर किसी करमचारी की लापरवाई हुई है तो इसमें जरूर एक्शन लिया ज यह समझो कि आज चुटी थी और उसकी वज़े से सफाई करमचारी तो उसनने देखा इसलिए अगर जह खुला रहता है यह ज़्यादा सफाई कर्मचारी अगर उसमें करते रहेते काम तो कैसि ज्यादा नुक्सान होता हो सकता है कानमान की हानी भी होती तो यह अम इसकी और ऐसा भी होता है बारिश के टांग जब लोग करते हैं तो कभी छोड़ देते हैं जिसे पाउन भी रख देतें तो लाइट ज्यादा कर वोर्टेज ज्यादा और कम आने से उससे भी हो जाता है हाथा हो जाता है अचानक कारण तो देखिए अभी मालूम नहीं है पर उजे स से जानकारी मिली तो तद्काल हमने आक्शन लेते वे सबसे पहला काम तो फायर को इंफॉर्म किया फायर की गाड़ी रवाना करी दूसरा जिस रूम में इससे धुआ निकल रहा था उस रूम का हमने लॉक फुल लगा के उसको तद्काल बुजाने का काम किया है चुटी होने जो है वो उत्तर का फार्ट है और उसमें स्वास का जो सेक्शन है वो उत्तर का और दकशिन का दोनों कारे रख थे तो जहां यह उत्तर का जो अलमारी रखी थी रेकॉर्ड की वहां पे computer system भी था तो वह वाला पार्ट जादा जला हुआ है और जब आये थे उस थांग वही हम बस्ते में बंदवा के रखफा देंगे ताकि उसका बाग में परिक्षन किया जा सके और जो बिल्कुल ही नश्ट हो चुका है उसको अलग से रखफा दिया है फिलाल अभी सफाई चल रही है इसकी फ्लोर की इसका अभी कारण सामने नहीं आए लेक्टिट कह रहे हैं अभ कि में बताबी निपांगी